आ, मेरा सर फोड़ दिया रे।
पूरी रात हमें सिक्योरिटी गार्ड बनना पड़ेगा। आया है आया है, कोई तो हमसे मिलने आया है दोस्तों। अरे कहाँ गया? यही तो था। अबे क्या कर रही है?
क्या हुआ?
अबे ये सब्जियां कहाँ डाल रही है?
अरे भूल गया क्या, आज हम गांव जा रहे हैं, ये सब्जियां सड़ जाएंगी।
अबे पागल, तो किसी गरीब को डोनेट कर देते ना।
मैं ही तो सबसे बड़ी गरीब हूँ रे।
तो गाइस लगभग छह महीने बाद आज हम अपने घर उड़ीसा वापस जा रहे हैं और हमारी जो फ्लाइट है वो है साढ़े छह बजे।
और वो फ्लाइट का नाम Azad Hind Express है जो पुणे स्टेशन से निकलेगी। भाई देख, मैंने अपने बैग में एक डिजाइन बनाया है। ये छेद देख, चेन खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो चाहिए डायरेक्ट यहाँ से निकाल लेंगे।
अबे पागल, तो चोर लुटेरे भी यहाँ से डायरेक्ट ही निकाल लेंगे।
Oh no!
दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले लाइक का बटन दबा दो यार, दबाओगे ना? चलो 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 चलो। फाइनली हमारी लग्जरी ऑटो आ जाती है। दोस्तों इतने आराम से आप कार में नहीं बैठ पाओगे, इसलिए हमने जानबूझ के ये ऑटो बुक किया है।
अबे चल झूठे, तेरा मुंह देख के कोई कार वाला आता ही नहीं है।
फाइनली हम बड़ी आराम से आके पहुंच जाते हैं पुणे स्टेशन में।
अबे ये क्या कर रहा है?
ये siddy dash का स्टाइल है।
Okay.
भाई आजा, गन्ने का जूस पीते हैं।
अबे तू पिलाएगी ना तो ही मैं आऊंगा,
अबे हाँ रे भिखारी, मैं ही पिलाऊंगी, आजा।
फिर ठीक है।
भैया दो ग्लास ले पकड़ भिखारी, तू भी क्या याद रखेगा। ला पैसे निकाल,
अबे ये क्या बात हुई, तू तो बोली थी तू पिलाएगी बोल के।
ला ला। अबे तो मैंने हाथों से तुझे पिलाने की बात बोली थी, पैसे भर के पिलाऊंगी ये तो नहीं बोला था।
इससे पहले बहन मुझे और चूना लगाए, जल्दी से स्टेशन के अंदर घुस जाते हैं। अरे बहन इधर
भाई तुझे वहां टीटी ने पकड़ा क्या?
नहीं तो
ओहो, मुझे टीटी ने पकड़ लिया था। मेरे जैसे स्मार्ट और सुंदर लोगों को ही टीटी पकड़ते हैं, तुझ बंदर को तो कोई पकड़ेगा भी नहीं।
अबे चल बे। अरे बाप रे, ये बंदा तो यहाँ योगा कर रहा है। फाइनली हमारी ट्रेन आ जाती है। भैया हमको पहचानते हो क्या? तुम क्या मोदी जी हो जो मैं पहचानूंगा?
क्यों इज्जत का कचरा करवाता रहता है यार?
ये लो, ये गाड़ी तब से चल ही रहा है। अबे रुक जा यार। siddy dash और उसकी बहन की सुरक्षा के लिए आज पुलिस वाले भी तैनात हैं। इधर हमारी बहन का झालमुड़ी खत्म हो गया, पर ट्रेन रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। अबे अब क्या सीधा उड़ीसा जाके रुकेगा? जैसे तैसे करके ट्रेन में घुस गए गाइस, बहुत हालत खराब।
अबे इतना क्यों सज रहा है, कौन देखने वाला है तेरे को?
अबे इतने बड़े ब्लॉगर है, कोई फैन आके सेल्फी लेगा तो? ये अंकल लोग इधर बातचीत कर रहे हैं और हमारी बहन चुपके से इनकी बातें सुन रही है। पर आए घरों में झांकने की आदत कब जाएगी रे तेरी?
तू भाड़ में जा।
तो गाइस प्रॉब्लम ये हुआ है कि हम भाई बहन को अलग अलग जगह सीट मिली है। ये ऊपर वाला सीट हमारा है और नीचे वाला सीट एक बंदे का था। मेरी बहन ने उसका पैर पकड़ के उसको निवेदन किया, तब जाके उसने ये सीट हमको छोड़ दिया।
झूठ मत बोल। उसने मेरा सुंदर सा चेहरा देख के मुझे ये सीट दे के दूसरी जगह चला गया।
अबे पागल, अगर तेरा चेहरा सुंदर होता ना तो वो बंदा इधर ही तेरे सामने बैठता, कहीं नहीं जाता, समझी? अरे बाप रे, टीटी आ गया। चल तू भी अपना आईडी कार्ड दिखा।
चल बे, तेरा चेहरा चोर जैसा है ना, इसलिए तेरा आईडी चेक कर रहे हैं लोग।
दोस्तों बात यह है कि हमारे एक बचपन के मित्र की शादी अटेंड करने हम जा रहे हैं उड़ीसा। हम अगर नहीं गए ना तो बंदा शादी नहीं करेगा, इतना प्यार करता है वो हमको। रुको अभी कॉल लगाता हूं उसको।
हेलो बंटी।
अरे बबलू किधर है, निकला के नहीं?
अरे हाँ, थोड़ी देर पहले ही ट्रेन में बैठ गए।
अरे बढ़िया बढ़िया।
और थर्ड एसी में आ रहे हैं हम दोनों। दोनों का टिकट पैंतीस रुपया पड़ा है। तू भेजने वाला था ना टिकट के पैसे? बंटी, हेलो बंटी। अरे कट गया लगता है यार।
कटा नहीं है, काटा है उसने तुम्हारा।
कौन है बे? मुझे अभी पूरे डब्बे में देखना पड़ेगा कहीं कोई छोटा बच्चा तो नहीं है, वरना पूरी रात सो नहीं पाऊंगा। ये तो मुस्टंडे लग रहे हैं, ये दीदी है, ये लौंडा है, ये सर है, ये डीजे वाले भैया हैं। थैंक गॉड एक भी बच्चा नहीं है। पैसे बचाने के मामले में हमारी बहन को कोई नहीं हरा सकता। घर से खाना बना के ला दी, इस तरह से बहन ने तीन सौ रुपए बचा लिए। अरे बहन, ये जो तीन सौ रुपए बचाए हैं इसको म्यूचुअल फंड में डालेगी ना तू?
पिज्जा खाऊंगी रे। <laughs> बेचारा बस तब से दुल्हन की तरह सज रहा है, पर कोई भी नहीं पहचान रहा इसको।
यार सोने जा रहा था पर मैं भूल गया था कि दरवाजे के बाजू में सीट मिली है। पूरी रात हमें सिक्योरिटी गार्ड बनना पड़ेगा। मुश्किल से थोड़ी सी आंख लगी थी कि अचानक, अबे यार एक भी बच्चा नहीं था। ये दो घंटे में किसने बच्चा पैदा कर दिया अबे? अगली सुबह जब आंख खुली तो मैंने देखा टॉयलेट के साइड में एक बड़ा सा हथौड़ा रखा गया था। काश ये हथौड़ा मुझे रात को दिख गया होता ना तो उन खराटे मारने वालों को कूट दिया होता। इस बीच गाड़ी पूरी रफ्तार से आगे बढ़ रही थी और मैं मन ही मन सोच रहा था कि काश इस बार कोई हमें मिलने स्टेशन आए। जैसे ही गाड़ी रायपुर स्टेशन एंटर करती है मेरे उम्मीद की किरण जग जाती है। आया है आया है, कोई तो हमसे मिलने आया है दोस्तों। इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं हुई। अरे कहाँ गया? यही तो था। सिद्धि। इतने सालों में पहली बार कोई हमें मिलने स्टेशन आया था, इसलिए यह बंदा हमारे लिए किसी भगवान से कम नहीं था। इस बीच गाड़ी रायपुर स्टेशन से निकल जाती है और बहन वापस अपने काम पे लग जाती है।
खाएगा क्या?
हाँ दे थोड़ा।
आ, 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 ले खा।
भाग यहाँ से, नहीं देना था तो मना कर देती ना। इस बीच हमारी ट्रेन का बाजू वाले ट्रेन के साथ कांटे की टक्कर चल रही थी।
Come on, come on.
Yeah, come on, we can do it, man. हम ये रेस जीतने ही वाले थे कि तभी दुश्मन ट्रेन से एक इच्छाधारी नाग जहर फेंकता है। फिर क्या था, कुछ ही सेकंड्स में दोनों ट्रेन वहीं के वहीं रुक जाती है। फाइनली हम राउरकेला पहुंच जाते हैं। अंधेरे का फायदा उठाते हुए हम चुपके से ऑटो बुक करके घर की ओर निकल पड़ते हैं। थोड़ी दूर आए थे कि ऑटो वाले भैया हमको यहाँ खड़ा करके कहीं तंबाकू खाने चले गए।
दे दे भैया, तंबाकू खाओगे क्या?
मैं नहीं, मेरी बहन खाती है।
अबे चुप।
पर सबसे बड़ी खुशी तो घर में इंतजार कर रही थी। इतने महीने अलग रहने के बाद आज हम अपनी बीवी से जो मिलने वाले थे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो पेज को फॉलो किए बिना मत जाना।